अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो बड़ी ही स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज बहुत ही ज़बरदस्त सोल्यूशन मैं लेके आई हूँ उन सब मॉम्स के लिए जो ये सोचती हैं कि बच्चों को लंच में क्या दिया जाए। मैंने बनाया सबसे पहले प्लानर बहुत ही ज़बरदस्त Lunch box का और उसमें वो सारी चीज़ें ऐड की जो बच्चे शौक़ से खाते हैं। तो चलें जी, हम पहली रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो जनाब यहाँ पर मैंने एक ले लिया अंडा और ले ली साथ में ब्रेड। तो जनाब इस पर मैंने लगाई नुटेला, क्योंकि आपको पता है कि बच्चों की तो ये फेवरेट होती है। बस आपने फिर भर भर के जो है ना वो लगा देनी है। ये देखें अच्छे तरीके से पूरे स्लाइस पे हम लगा देंगे और इसके बाद हम इसके ऊपर दूसरा स्लाइस रख देंगे इस तरह से। अब हम इन स्लाइस की करेंगे कटिंग। ये देखें कुछ इस तरह से आप लोगों ने इसकी कटिंग करनी है। जितनी भी मैं आप लोगों को रेसिपीज़ बताऊंगी बहुत इजी है, आप लोग बस क्विकली इसको बना सकते हैं। तो ये देखें मैं आपको दिखा रही थी कि कितनी खूबसूरत लग रही हैं कटिंग करने के बाद। अब हम मज़ीद इसको सेंटर में से और कट कर लेंगे और ये देखें ये कुछ इस तरह से बन जाएंगी। तो बारी बारी मैं ये सारी कटिंग कर लूँगी और ये देखें क्यूब्स कितनी खूबसूरत लग रही हैं। कटिंग करने के बाद अब हम जो अंडा है इसको एक बाउल में निकाल लेंगे और इसमें मैं दूध शामिल कर दूँगी। तो बहुत ही ज़बरदस्त क्विक रेसिपी है, आप लोग देखें। बस हम लोगों ने इसमें यही दो चीज़ें ऐड करनी है। इसको अच्छे तरीके से मैं फेंट लूँगी। अच्छे तरीके से फेंटने के बाद जनाब अब जो ब्रेड थी ना हम उसको डिप करेंगे और उसको फ्राई कर लेंगे। ये देखें ये मैं इसको डिप कर लूँगी। ये ज़रा मैं आप लोगों को दिखा दूँ इस तरह से। अब हम इसको बहुत ही कम ऑयल, घी या बटर जिसमें आपका दिल चाहे आप फ्राई कर सकते हैं। यहाँ पर देखें कितना कम जो है वो मैंने ऑयल लिया है और इसमें मैं फ्राई कर रही हूँ। ये देखें इतनी मज़े की ये रेसिपी है, आ, बच्चे तो क्या बड़ों का भी बहुत दिल चाहता है इसको खाने को। और ये जब मैं Lunch box में आपको निकाल के दिखाऊंगी तो देखिएगा बहुत ही खूबसूरत लगती हैं, बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे कैंडीज़ होती हैं। तो ये चीज़ें भी बड़ी मैटर करती हैं कि बच्चे जो है ना वो Lunch box में कुछ इस तरह की चीज़ें लेके जाएं जो खूबसूरत भी हों। तो बस बहुत ही इजी रेसिपी मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ ताकि जितनी भी हमारी busy moms हैं वो खुश हो जाएं कि आज की जो वीडियो है ना वो बहुत ही ज़बरदस्त है। तो बहुत मेहनत भी हुई है क्योंकि बहुत सारी recipes हैं इसमें। तो आप लोगों ने लाइक करना नहीं भूलना इस वीडियो को, और इस वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो बहुत कुछ इंशाल्लाह आपको सीखने को भी मिलेगा। अब जनाब मैं इसको शिफ्ट कर रही हूँ Lunch box में, आप लोग देख सकते हैं। इसके अलावा मैं आप लोगों को ये भी बताती जाऊँ कि आप Lunch box में और भी बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जैसे कि कोई अच्छा सीजनल फ्रूट है और बच्चे जिसको पसंद करते हैं वो भी आप ऐड कर सकते हैं। इसके साथ साथ और भी बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, तो वो सारी ऑप्शनल हैं, आप लोग रख दें, ठीक है। मैं जस्ट आप लोगों को रेसिपी बता रही हूँ। तो चलें जी अब हम नेक्स्ट रेसिपी की तरफ चलते हैं। यहाँ पर मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में बताया था कि मैं पैटी बर्गर्स लेके आई थी। बर्गर्स बहुत शौक़ से खाते हैं बच्चे, और यहाँ पर जो वीडियो है वो यही है कि टाइम को कैसे सेव किया जा सकता है। तो आप लोग क्या है कि इसको पैटी फ्राई करना किसको नहीं आता, तो सिंपली इसको फ्राई करना है। इसके बाद मैंने ले लिया था बर्गर और इसको मैं हल्का सा जो है ना वो गर्म कर लूँगी अच्छे तरीके से और इसके बाद मैं इसको फिल कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने रख दी एक पैटी। इसके बाद मैं इस पर केचप लगाऊँगी, बहुत ज़्यादा नहीं लगाऊँगी, हल्की सी बस लगाऊँगी। इसके बाद बर्गर पे लगा दूँगी, ये आप लोग देख सकते हैं, बहुत कम ली है मैंने, ज़्यादा नहीं ली। और इसके बाद हम इस पर मायोनीज़ लगा देंगे। तो जितनी आपके बच्चे शौक़ से खाते हैं आप उतना लगा सकते हैं। इसके बाद मैंने खीरा ले लिया था। अरफा को खीरे के अलावा बर्गर में और कोई चीज़ भी पसंद नहीं है ऐड करना। तो जनाब यहाँ पर हमारा बर्गर बन गया था, देखें कितना झटपट बन गया। तो अब मैं Lunch box में भी रख दूँगी इसको इस तरह से, ऊपर थोड़ी सी मायोनीज़ लगा दूँगी और हमारा Lunch box तैयार है। तो चलें जी, अब हम नेक्स्ट रेसिपी की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट रेसिपी भी हमारी बहुत इजी है और बहुत ही क्विक। यहाँ पर मैंने ले लिया है चपली कबाब, ठीक है। और मैंने दो चपली कबाब लिए हैं क्योंकि आज अरफा की जो फ्रेंड है मुबशरा, उसके लिए भी जाएगा आज लंच, तो इसलिए मैंने ये दो फ्राई कर लिए हैं। इसके साथ जनाब मैंने जो पराठे हैं वो रेडी किए थे, ये मैं आप लोगों को दिखा दूँ। तो आप फ्रोज़न पराठा भी यूज़ कर सकते हैं, घर पे भी बना सकते हैं, जिस तरह से आपको इजी हो आप बना लें और आप इसको रख दें पराठे में चपली कबाब, और जनाब आपका Lunch box भी रेडी हो जाएगा। यहाँ पर देखें हमारा Lunch box रेडी हो चुका है। अब हम नेक्स्ट रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो जनाब हमारी फोर्थ रेसिपी है। यहाँ पर हमने अंडे ले लिए, साथ में ये सारे स्पाइसेस हैं, थोड़ा सा हमने नमक इसमें ऐड कर लिया, लाल मिर्च ऐड कर दी हम लोगों ने, खुश्क धनिया हो गया पिसा हुआ, और हल्दी। हल्दी ज़रूर शामिल कीजिएगा, बच्चों को बहुत अच्छी लगती है और बच्चों के लिए अच्छी भी है। अब मैं इसमें अंडा शामिल कर दूंगी और हमारा बन चुका है नमक मिर्च वाला अंडा। ये तो तकरीबन हर घर में खाया जाता होगा। तो बस थोड़ा सा हमने इसको न्यू टच दे देना है। वो इस तरह से ये अंडा आप लोग देख रहे हैं, इसमें मैंने जो पराठा बना के रखा हुआ था ये मैं ऊपर लगा दूंगी और ये अंडा जो है ना पराठे के साथ बिल्कुल चिपक जाएगा। ये आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से। तो अब हम इसको थोड़ा सा और पका लेंगे क्योंकि हमारा जो पराठा है वो तो टोटल डन है। तो बस अंडे को थोड़ा सा हम पका लेंगे, ये आप लोग देख सकते हैं। और ये बहुत अच्छा लगता है, मतलब वो बच्चे जो अलग से अंडा और अलग से पराठा जो है ना वो खाना नहीं पसंद करते, उनको ये लगता है कि बस देसी सी कोई चीज़ दे दी है। लेकिन इस तरह बच्चों के लिए जो है ना पराठे भी ज़रूरी हैं, रोटी भी ज़रूरी है। तो ये देखें, इस पर मैंने मायोनीज़ लगा दी सिंपल, और इसको मैं कट कर लूँगी बिल्कुल सैंडविच की तरह। तो फिर बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं ताकि उनको समझ ही नहीं लगती कि ये हम खा क्या रहे हैं। तो मतलब इस तरह की चीज़ें भी आप Lunch box में रख सकते हैं। तो चलें जी, अब हम अपनी नेक्स्ट रेसिपी की तरफ चलते हैं।
और ये है हमारी बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी और ये बचपन में हम भी बहुत शौक़ से खाते होते थे। तो ये हम मैं बना रही हूँ फ्रेंच टोस्ट और इसमें मैंने दूध को पहले ही गर्म कर लिया था। गर्म करते हुए मैंने इसमें चीनी पहले ही ऐड कर दी थी। अब मैं इसमें दो अंडे जो है ना वो शामिल कर दूँगी। तो ये आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि चीनी पहले ही मैंने टेस्ट के हिसाब से डाल ली हुई है, इसलिए मुझे मेल्ट भी हो चुकी है तो मुझे ज़्यादा जो है वो फेंटना नहीं पड़ेगा। तो सिंपल मैंने अंडे इसमें फेंट लिए हैं। अब मैं इसमें ब्रेड शामिल कर दूँगी। तो ये देखें कितना झटपट जो है ना ये भी लंच बॉक्स रेडी हो जाएगा। ये देखें, ये हो चुका है। अब मैं इसको तवे पे जो है ना वो फ्राई कर लूँगी। ये आप लोग देख सकते हैं। तो बहुत मज़ेदार और ये तो बचपन की याद ताज़ा हो जाती है जब भी मैं बनाती हूँ इस तरह से। तो ये देखें, ये बहुत मज़ेदार लगते हैं और ये भी झटपट बन जाते हैं। तो ये हमारा तैयार हो चुका है। अब मैं इसको लंच बॉक्स में रख दूँगी। ये आप लोग देख सकते हैं, आज लंच बॉक्स थोड़ा सा डिफरेंट है। तो ये देखें, ये मैंने इसमें रख दिया है। तो देखें कितना अच्छा लग रहा है। तो बस जी, हमारा लंच बॉक्स रेडी हो गया है। नेक्स्ट रेसिपी, जी नेक्स्ट रेसिपी सबकी बहुत फेवरेट होगी। बच्चे नगेट्स बहुत शौक़ से खाते हैं, साथ में फ्राइज़। ये तो हर बच्चे की मेरा ख़्याल है ख्वाहिश होगी कि बस हमें नगेट्स दिए जाएं और फ्राइज़ दिए जाएं। तो नगेट्स को मैं यहाँ पर फटाफट फ्राई कर रही हूँ और साथ में मैंने दूसरी साइड पे जो हैं वो रख दिए हुए थे फ्राइज़ भी। और यहाँ पर हमारे डन हो चुके हैं नगेट्स। और दूसरी साइड पे मैं आप लोगों को दिखा दूँ, हमारे फ्राइज़ भी बन रहे हैं। तो जैसे ही बन जाएंगे तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। और यहाँ पर हमारा लंच बॉक्स हो गया रेडी। साइड पे मैंने रखनी है फ्राइज़ और साथ में नगेट्स। इसके अलावा हमारे पास केचप भी आ गई हुई है। और ये देखें, ये लंच बॉक्स हो गया रेडी। अब मैं इसको पैक कर दूँगी। तो यहाँ पर हमारी रेसिपीज़ हो गई हैं पूरे वन वीक की कंप्लीट। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। मुझे दीजिएगा इजाज़त। इंशाल्लाह नेक्स्ट बहुत अच्छी वीडियो के साथ मिलूँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।